नमस्कार, आप सभी का स्वागत है वरदान एक्सप्रेस के इस वीडियो में। वरदान एक्सप्रेस के इस वीडियो में आज हम आपको बताएँगे कि 17 नवंबर को मतदान तो हो गया मध्य प्रदेश में, लेकिन अब लोगों की आँखें नज़रें टिकी हैं मतगणना को लेकर। टिके भी क्यों ना, क्योंकि मध्य प्रदेश में सरकार किसकी होगी इसका फैसला 3 दिसंबर को आने वाला है। इसके अलावा आपके क्षेत्र का विधायक कौन होगा इसका भी फैसला 3 दिसंबर को आने वाला है। इसलिए पूरे मध्य प्रदेश के मतदाताओं की नज़रें अब 3 दिसंबर के लिए अड़ी हुई हैं, टिकी हुई हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएँगे कि जब मतगणना होगी उस समय कौन से महत्वपूर्ण बिंदुओं को लेकर प्रशासन तैयारी कर रहा है और कैसे मतगणना होगी, कितने चरणों में होगी, तमाम चीज़ों की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको देने वाले हैं। तो इस वीडियो वरदान एक्सप्रेस के इस वीडियो में आप अंत तक जरूर जुड़े रहिए ताकि अहम जानकारी से आप वंचित ना रह सकें और हम आपको बताएँगे कि आखिरकार किस तरीके की प्रशासनिक व्यवस्था है और साथ ही कितने चरणों में यहाँ पे गिनती होने वाली है, मतगणना होने वाली है, इसके अलावा किन किन की ड्यूटी लगाई गई है, पूरा विस्तार से हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन हमने जिस तरीके से आपसे कहा कि हमारे इस वीडियो के अंत तक जरूर जुड़े रहिए ताकि कोई भी अहम जानकारी से आप वंचित ना रह पाएँ। तो आइए शुरुआत करते हैं। हम आपको बता दें, सबसे पहले बात करेंगे छतरपुर जिले की, जहां पर राजनगर, महाराजपुर और बड़ा मलेरा विधानसभा में 20 राउंड में मतगणना होने वाली है। इसके अलावा छतरपुर, बिजावर और चंदला की बात करें तो 19 चरणों में काउंटिंग होगी और इसके बाद परिणाम आएंगे। स्ट्रांग रूम की से बात करें तो यहाँ पे पोस्टर बैलेट बाहर निकलेंगे जब, तो यहाँ पे वीडियोग्राफी की जाएगी ताकि किसी भी प्रकार की कोई भी शंका ना रहे और किसी भी प्रकार के कोई भी आरोप ना लगाए जा सके। प्रत्याशियों के अधिकृत प्रतिनिधि भी यहाँ पे मौजूद रहेंगे। इसके अलावा अब हम आपको बताते हैं छतरपुर जिले की छः विधानसभा सीटें हैं जिसमें मतगणना 3 दिसंबर को शहर के एक्सीलेंस कैंपस में होने वाली हैं। इसको लेकर प्रशासनिक स्तर पर तैयारियां तेज कर ली गई हैं, पूरे इंतजाम किए गए हैं, सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है। इसके अलावा सीसीटीवी कैमरा भी सभी जगह लगाया गया है, जिसमें छतरपुर जिले की राजनगर, महाराजपुर, मलहरा विधानसभा में परिणाम 20 राउंड की गणना के दौरान आने वाले हैं, जैसा कि हमने आपको पहले बताया। इसके अलावा विधानसभा की बात करें छतरपुर, बिजावर और चंदला की, तो 19 चरणों में यहाँ पे गणना होगी और उसके बाद नतीजे सामने आएंगे। हालांकि 10 राउंड की गणना के बाद चुनाव के जो परिणाम हैं वो रुझान मिलने लगेंगे। कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी संदीप जी आर ने सोशल मीडिया के माध्यम से और मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि पोस्टर बैलेट की सुबह ट्रेजडी निकाली जाएगी और इस दौरान पारदर्शिता रखते हुए वीडियोग्राफी भी की जाएगी। इसके साथ ही स्ट्रांग रूम में पोर्टल बैलेट के बाहर निकलने के दौरान प्रत्याशी व उनके अधिकृत प्रतिनिधि भी मौजूद रहेंगे ताकि किसी भी प्रकार के प्रशासन पर आरोप न लगें और पारदर्शिता बनी रहे। अब हम बात करेंगे कि सर्विस वोटर के कि यहाँ पे तो यहाँ बता दें आपको छतरपुर ज़िले में मतदान केंद्रों में तैनात सरकारी अधिकारी और कर्मचारियों के लिए ईटीपीएस इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिटिंग बैलेट जो रिटर्निंग अधिकारी के माध्यम से सर्विस बुलेट तकनीकी माध्यम से उपलब्ध कराया गया था। वोटिंग के बाद इन्हें लाने के लिए विशेष पोस्टर विशेष पोस्टर अधिकारी नियुक्त किए गए थे। सर्विस पोस्टर ईवीएम के मतगणना केंद्र में सुबह आठ बजे के लिए जाएँगे। इसके बाद यहाँ पे तमाम व्यवस्थाएँ हैं वो की जाएँगी। इसके बाद हम आपको बता दें, तीन प्रकार के पोस्टर बैलेट जीपीएस लेस वाहन से लाए जाएँगे मतगणना केंद्र पर। जिले के बुजुर्ग दिव्यांग और कर्मचारी के पोस्टर बैलेट को जीपीएस से लैस वाहनों से मतगणना केंद्र पर लाया जाएगा। इसके अलावा सबसे पहले पोस्टर बैलेट की गणना होगी। स्ट्रांग रूम में गणना केंद्र तक पोस्टर बैलेट ले जाने के लिए दौरान प्रत्याशी व उनके अधिकृत प्रतिनिधि मौजूद रहेंगे ताकि किसी भी प्रकार की कोई भी शंका न रहे। उप जिला निर्वाचन अधिकारी नमः शिवाय अर्जरिया ने बताया कि पोस्टर बैलेट की गणना के लिए 30 मिनट का समय अधिकृत किया गया है और उसके बाद जो साधारण गणना है वो ईवीएम मशीन वाली वो शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से हमने आपको बताया कि कैसे यह तमाम चीज़ें होंगी। और अब हम आपको बता दें कि यहाँ पे साढ़े आठ बजे से जो ईवीएम मशीन है उसकी गणना शुरू हो जाएगी। तो ऐसे में आपको जो इंतज़ार है तीन दिसंबर का, तो उसके लिए थोड़ा सा और इंतज़ार करना होगा। वरदान एक्सप्रेस के माध्यम से ये आपको अहम जानकारी मिली है। तो ऐसे में आप चुनाव से रिलेटिव, मतगणना से रिलेटिव तमाम जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी से साझा होने के लिए वरदान एक्सप्रेस के इस वीडियो में जुड़े रहिए। और अगर आपको ये जानकारी महत्वपूर्ण अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स पर आप अपने सुझाव भी दे सकते हैं। अगर कोई भी आप अपनी बात रखना चाहें या कोई सुझाव देना चाहें तो कमेंट सेक्शन पर आप अपनी बात रख सकते हैं। तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मतगणना के दौरान की हर महत्वपूर्ण जानकारी आप तक पहुंच सके और आप किसी भी महत्वपूर्ण जानकारी से वंचित ना रह सकें। फिलहाल वरदान एक्सप्रेस के इस वीडियो में इतना ही। अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए, खुश रहिए।